Hello students, welcome to chemical science. और बच्चों आज का हमारा टॉपिक है Markovnikov Rule. ओके, चलिए, तो एलिमेंट्री क्लासेस में भी आप इससे मिल चुके हो। चलिए आज इसको हम मैकेनिज्म के थ्रू जाएंगे, इसको विद मैकेनिज्म करके देखते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखो बच्चों, आपने अभी तक पिछले कुछ क्लासेस में पढ़ा था एल्कीन में इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, यस। तो सिंपल सी एल्कीन की कहानी कुछ ऐसी थी, this is C H two double bond C H two, ठीक है। ये एक सिमेट्रिकल एल्कीन है। प्लस अब हमने इसमें ऐड किया था बच्चों कोई, let suppose H B R add कर दिया, ठीक है। ये रहा हमारा कोई रिएजेंट। आप जानते हो रिएजेंट के टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है इलेक्ट्रोफाइल, एक होता है nucleophile. Yes, negatively charge nucleophile, positively charge electrophile, है ना। चलिए, अब आप जब इस इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल को इस एल्कीन में ऐड करते हो तो आपको इसमें सोचना नहीं पड़ता कि आप इलेक्ट्रोफाइल को कौन से कार्बन में ऐड करो, न्यूक्लियोफाइल को कौन से कार्बन में ऐड करो, because दोनों पोजीशंस क्या होती हैं, सेम होती हैं, ठीक है। तो इसका जो सिंपल सा प्रोडक्ट है वो कुछ इस तरीके से बन जाएगा, सिंगल बॉन्ड सी एच टू, जहां आपका मन करे एक जगह बी आर और एक साइड एच, या फिर आप चाहो तो उसको ऐसे भी लिख सकते हो, this is B R C H two and C H three. Clear हो गया, दोनों सेम चीज़ें। तो इसमें आपको सोचना नहीं पड़ता है क्योंकि आपका जो सबस्ट्रेट मॉलिक्यूल था वो क्या था आपका, सिमेट्रिकल था, ठीक है। This is symmetrical, ठीक है, सिमेट्रिकल एल्कीन था ये, यस, सिमेट्रिकल एल्कीन थी। अब अगर यही केस आपका आ जाए बच्चों को ऐसे एग्जाम्पल में जो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, जैसे C H three C H and double bond C H two, clear, ये आ जाए, और इसमें अगर आपको अब ऐड करना पड़ जाए आपका एच बी आर, तो आप क्या करोगे। अब आपके पास बच्चों यहाँ पे चॉइस हैं, ठीक है। तो आप कहोगे सर बी आर को मैं लेफ्ट में जोड़ूं, है ना, और हाइड्रोजन राइट में आ जाएगा, या फिर आप बी आर को राइट में जोड़ोगे तो हाइड्रोजन लेफ्ट में आ जाएगा। तो इससे आपके पास दो टाइप के प्रोडक्ट्स आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, देखिए कैसे बनेंगे। ये तो आप खुद भी कर सकते हो, आपको दोनों में बारी बारी से चीज़ें जोड़ देनी है। अगर आप बी आर को लेफ्ट में जोड़ते हो, मतलब ये, तो ये क्या हो जाएगा, सी एच टू से सी एच थ्री हो जाएगा, क्योंकि एच इस कार्बन में अटैच हो जाएगा, यस। और अगर आप बी आर को राइट में जोड़ते हो तो ये सी एच टू हो जाएगा, तो ये बस C H three C H two and C H two B R, ठीक है। This is two bromo propane, two bromo propane and this one is one bromo propane, yes, तो two bromo propane and one bromo propane. Clear है? अब इसमें से बच्चों एक प्रोडक्ट आपका मेजर होता है, एक माइनर होता है, क्योंकि दोनों चीज़ें जो है सेम अमाउंट में नहीं बनती हैं। बस यही आपका Markovnikov Rule है। तो मार्कोनिकॉव में जस्ट ये बताया कि कौन सा प्रोडक्ट इसमें मेजर होगा और कौन सा प्रोडक्ट इसमें माइनर होगा। ऐसे सच तो यह है कि आपको Markovnikov Rule की कोई ज़रूरत नहीं है, आप मैकेनिज्म के थ्रू जाएंगे तो आप खुद ही प्रोडक्ट तक पहुंच जाएंगे। तो मैं आपको फ़िलहाल अब मार्कोनिकॉव नहीं बताऊंगा, पहले मैं आपको इसकी मैकेनिज्म के थ्रू इसको, इसके प्रोडक्ट्स को अप्रोच करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आप खुद ही समझ जाएंगे कौन सा है। देखिए तो आपके सामने दो प्रोडक्ट हैं, अब आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि कौन सा है, तो मैं आपको करके दिखाता हूँ, ठीक है। आपको ये पता है, मैंने अभी लास्ट या सेकंड लास्ट क्लास में आपको बताया था कि जो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है वो क्यों है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। भाई भाई अटैचमेंट तो न्यूक्लियोफाइल का भी हुआ है, ऐसा तो नहीं है कि वो ऐड नहीं हुआ है, वो भी ऐड हुआ है। लेकिन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन इसे क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें पहले इलेक्ट्रोफाइल अटैक करता है। यस, तो पहले कौन करेगा इसमें, इलेक्ट्रोफाइल, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन रिच मॉलिक्यूल है और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है। क्लियर हुआ? ये देखिए, तो पहले इलेक्ट्रोफाइल अटैच होगा, तो इसलिए हम इसे क्या बोल देते हैं, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं कौन सा प्रोडक्ट रहेगा। तो जैसे फर्स्ट में मैंने, जैसे सपोज मैं इस बॉन्ड की ब्रेकिंग करता हूँ कुछ इस साइड को, ठीक है, इसको मैं डाल दूंगा नंबर वन, ठीक है। ये पाई, ये जो पाई बॉन्ड है कहाँ की ओर टूटा है, यस आपकी लेफ्ट वाले कार्बन में टूटा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ आएगा निगेटिव और इसमें आएगा पॉजिटिव, और जहाँ निगेटिव होगा वहाँ कौन अटैच करेगा आकर के, एच पॉजिटिव। तो कुछ ऐसा बन जाएगा, देखिए C H three C H से हो जाएगा ये C H two and single bond C H two. देखिए अब इलेक्ट्रॉन शिफ्ट हुए हैं आपके कार्बन लेफ्ट साइड में, तो वहाँ पे क्या आएगा निगेटिव, और दूसरे वाले में आ जाएगा पॉजिटिव, मीन्स ये। तो ये क्या बन गया हमारा इंटरमीडिएट, ठीक है। आपने पहले भी देखा था कार्बोकेटायन इंटरमीडिएट बनता है इसमें, ठीक है। सेकंड बात, अगर बाई चांस ये आपका जो है इस साइड टूटता है, मीन्स इसको सेकंड डाल देते हैं, ठीक है। ये पहली बात थी और ये सेकंड बात है, ठीक है। तो फर्स्ट अगर सेकंड में ये आपका राइट साइड को ब्रेक हो जाता है, ठीक है, मतलब इस साइड को, तो क्या होगा अब इस वाले केस में कुछ ऐसा बनेगा, इसमें निगेटिव आएगा लेफ्ट राइट वाले में, राइट निगेटिव में पॉजिटिव आके अटैच हो जाएगा। ये बन जाएगा आपका C H three C H single bond C H two से हो जाएगा सी एच थ्री, बट यहाँ पे आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज। क्लियर हुआ? This one is one degree carbocation, ठीक है, and this one is two degree carbocation. Clear हो गया, वन डिग्री कार्बोकैटायन और टू डिग्री कार्बोकैटायन, ठीक है। अब ये इसके इंटरमीडिएट बन गए, ठीक है, this is reaction intermediate.
यस, इंटरमीडिएट बन गए। अब आपको ये सोचना है कि दोनों में से मेजर प्रोडक्ट कौन बनाएगा। आप, अब आप देखोगे इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी को, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है कि जो चीज़ ज़्यादा स्टेबल होगी वो मेजर अमाउंट में बनेगी, है ना। तो अभी यहाँ पे ज़्यादा स्टेबल कौन है, टू डिग्री वन डिग्री। आप जानते हो कि two degree carbocation is one degree. Actually में जिसका ट्रैक होता है कुछ इस तरीके से होता है, देखिए थ्री डिग्री होता है, देन टू डिग्री होता है, देन वन डिग्री होता है, ठीक है। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, वन डिग्री कार्बोकेटाइन भी बना है और टू डिग्री कार्बोकेटाइन भी बना है। तो हम देख लेंगे two degree carbocation is more stable than one degree. अब फिलहाल आप दोनों के प्रोडक्ट बना देंगे, ठीक है। अब निगेटिव वाला पार्ट मतलब न्यूक्लियोफिलिक पार्ट अभी अटैच नहीं हुआ है, अगले स्टेप में वो अटैच हो जाएगा। कहाँ पर होगा ये सोचना ही नहीं है आपको, क्योंकि जहाँ पर प्लस चार्ज है वहीं पर आगे अटैच हो जाएगा। तो ये हो जाएगा सी एच टू और यहाँ आ जाएगा आपका बी आर. क्लियर है। सेम यहाँ पे क्या आ जाएगा देखिए C H three C H C H three और यही क्या आ जाएगा आपका बी आर. क्लियर हुआ, ठीक है ना। तो ये क्या है आपके two bromo propane and this one is one bromo propane, ठीक है। और दोनों में से कौन ज़्यादा स्टेबल है, जिसका इंटरमीडिएट ज़्यादा स्टेबल, दिस इज मोर, ये क्या है मेजर, क्योंकि मे, मेजर प्रोडक्ट है, और ये क्या है आपका माइनर प्रोडक्ट है। क्लियर हो गया। बने, ऐसा नहीं कि नहीं बनेंगे, बनेंगे, दोनों बनेंगे, बट एक क्या है मेजर बनेगा और एक जो है माइनर बनेगा। क्यों बना आपको पता है, क्योंकि टू डिग्री कार्बोकेटाइन क्या है मोर स्टेबल, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं यहाँ पर क्या है मोर स्टेबल, ठीक है। Two degree carbocation more stable होता है तो इसीलिए उसका प्रोडक्ट भी मोर स्टेबल बनता है, मतलब मेजर अमाउंट में बनता है, ठीक है। क्लियर हो गया। तो अब, अब आपको इतना मैकेनिज्म के थ्रू अगर नहीं जाना, अब मैं आपको इसका डायरेक्ट बता देता हूँ, ठीक है। ये इसकी मैकेनिज्म के थ्रू था बच्चों। देखो मैकेनिज्म के थ्रू आप कभी भी रिएक्शन को अप्रोच करते हो तो आपके आंसर गलत नहीं होते हैं, ठीक है, क्योंकि मैकेनिज्म से आंसर बिल्कुल एक्यूरेट निकल के आते हैं। देखिए तो आपको फ़िलहाल इतना समझ में आया कि अगर कुछ अनसिमेट्रिकल एल्कीन आ जाए लाइक दिस, यस, और इसमें आपको एच बी आर ऐड करना हो तो आपको मेजर प्रोडक्ट अगर बनाना है, आप चाहो तो दोनों बना सकते हैं, बट अगर मेजर प्रोडक्ट आपका, अ, ऑप्शनल पेपर है, आपको सिंगल प्रोडक्ट को ही वहाँ पे क्लिक करना है, सिंगल ऑप्शन को, तो आप क्या करोगे, मेजर वाले को ही वहाँ पे क्लिक करके आओगे, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका C H three C H C H three and यहाँ पे आ जाएगा आपका बी आर. ये क्या आपका इसका मेन प्रोडक्ट है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू कैसा है, अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉव, ठीक है। अब देखिए मार्कोनिकॉव ने क्या बताया, मार्कोनिकॉव ने इसको सीधे शॉर्ट कर दिया। मार्कोनिकॉव ने ही बोल दिया अपने स्टेटमेंट में, उसने मैकेनिज्म के थ्रू वो गया, उसने देखा, उसने कहा अगर आपको मैकेनिज्म को फॉलो नहीं करना, ठीक है, तो आप सिंपल से वर्ड्स में इतना करिए, आप जो न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है, सॉरी जो रिएजेंट है, उसके न्यूक्लियोफिलिक पार्ट मतलब निगेटिवली चार्ज पार्ट को दोनों डबल बॉन्ड कार्बन में से उस कार्बन में अटैच करना है जिसमें हाइड्रोजन पहले से कम होते हैं। समझ में आया क्या करना है आपको?
जो आपका रिएजेंट है, रिएजेंट का निगेटिव पार्ट उस डबल बॉन्डेड कार्बन में ऐड करना है जहाँ पे हाइड्रोजन पहले से कम है, ठीक है। तो आप बताइए निगेटिव पार्ट दोनों में से कौन होगा? H positive, B R negative, बिल्कुल अच्छे से जानते हो आप। इस बी आर नेगेटिव का आप दोनों में से इस कार्बन अटैच कीजिए जहाँ हाइड्रोजन कम है, कहाँ? इस वाले में। तो ये आपका क्या होगा, मार्कोनिकॉफ के हिसाब से प्रोडक्ट बन जाएगा। और उसने ऐसा क्यों कहा, आप वो आपके सामने मैकेनिज्म है, आपको पता है कि वो क्या है, टू डिग्री वाला मोर स्टेबल बन जाता है, इसीलिए उसने ये बोल दिया। क्लियर हुआ? टू ब्रोमो प्रोपेन को उसने मेजर प्रोडक्ट बना दिया। क्लियर है? चलिए अब इन दोनों में अगर इनका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम देखा जाए तो इन दोनों में कुछ चेंजेस होंगे, ठीक है, कुछ डिफरेंसेस होंगे। देखिए क्या होंगे, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये रहे आपका एनर्जी और ये रहा आपका रिएक्शन कोऑर्डिनेट। यस, देखिए सपोज ये रहा आपका क्या है, रिएक्टेंट, ठीक है, रिएक्टेंट मतलब ये रहा रिएक्टेंट, ठीक है। अब आपको पता है इंटरमीडिएट से पहले एक ट्रांजिशन स्टेट बनती है, तो ये रहा एक ट्रांजिशन, ये रही intermediate, yes this is one is intermediate, ठीक है। और एक और है, उसकी ट्रांजिशन स्टेट भी है और उसका भी इंटरमीडिएट आपको बनाना है, लाइक ये, ठीक है। और ये दोनों ऊपर, इससे ऊपर होंगे, ठीक है। ये आप चाहो तो इसको ऐसे करके इससे ऊपर दिखाओगे इसको, ठीक है, अगर ऐसा आपको लग रहा है कि दोनों सेम लेवल में है तो, ठीक है। तो आप बताइए इसका एक्टिवेशन एनर्जी किसका कम है, ये वाला क्या है, इसका एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा है, मतलब ये प्रोडक्ट नहीं बनेगा, कम बनेगा, मेजर अमाउंट में नहीं बनेगा। यस, तो ये हो जाएगा आपका कौन से वाला का, चाहो तो आप ये यहाँ से दिखा देते हैं, ठीक है। क्या है, वन डिग्री कार्बोकैटायन का है, C H three C H two C H two positive, और ये वाला जो है आपका क्या है, two degree carbon, C H three C H and again C H three positive. Clear हुआ? ठीक है, समझ में आया ना। इसको हटा देते हैं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये क्या है, इसकी एक्टिवेशन एनर्जी है कम है, और इसकी एक्टिवेशन एनर्जी इस तरीके से कुछ ज़्यादा है। क्लियर है? जिसकी एक्टिवेशन एनर्जी कम होगी, ठीक है, वो मेजर बनेगा, जल्दी जल्दी बनेगा अमाउंट में, और ये क्या है, मोर स्टेबल भी है, एनर्जी में डाउन है, ठीक है, समझ में आया? ठीक है, ये देखिए, ये इनके दोनों के क्या है, एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम है। समझ में आ गया ना। चलिए इसमें कोई आर ग्रुप लगा लेते हैं, ठीक है, अनसिमेट्रिकल हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए अब बच्चों हम इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं कि अब वो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ जो स्टेटमेंट मैंने आपको बताया उसको लिख लेते हैं एक बार, उसको देख लेते हैं क्या है। देखिए ये रहा इसका स्टेटमेंट, देखिए क्या है, according to Markovnikov rule in unsymmetrical alkene the electrophilic part, electrophilic part you know positive part की बात चल रही है, ठीक है, of the reagent goes to that double bonded carbon which has more number of hydrogens and nucleophilic part goes to that double bonded carbon which has less number of hydrogens. Clear हो गया?
ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, जो पॉजिटिव पार्ट है वो उस हाइड्रोजन उस कार्बन में अटैच होगा जिसमें हाइड्रोजन ज़्यादा होंगे, ठीक है, और जो नेगेटिव वाला पार्ट होगा वो उस कार्बन में अटैच होगा जिसमें हाइड्रोजन कम होंगे, ठीक है। Then this rule से अबाउट स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, ठीक है। ये जो रूल डिपेंड है वो बेस्ड है किसमें, स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन है। आपने देखा एक में वन डिग्री था और एक में टू डिग्री था, यस, और जो टू डिग्री वाला था वो मोर स्टेबल था, तो एल्कीन जो मेजर प्रोडक्ट था आपका टू डिग्री कार्बोकैटायन वाला ही यहाँ पर बन जाता है। क्लियर हो गया। देखिए तो आप चाहो तो मैकेनिज्म के थ्रू जाइए, चाहे तो आप इसके ये स्टेटमेंट के थ्रू जाइए, ठीक है। बट स्टेटमेंट कहीं कहीं फेल हो सकता है, बट अगर आपको मैकेनिज्म आता है तो मैकेनिज्म के प्रोडक्ट जो रिजल्ट्स होते हैं बच्चों वो कभी फेल नहीं होते। क्लियर। चलिए तो इससे कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल हम इसका लेते हैं, C H three C C H three and double bond C H and C H three, ठीक है। इसमें आपको डालना है बच्चों एच बी आर, ठीक है। अगर आपको लगता है मैकेनिज्म के थ्रू जाना है तो मैकेनिज्म के थ्रू चले जाइए, और आपको डायरेक्ट आंसर समझ में आ गया है तो फिर ज़रूरत नहीं है मैकेनिज्म के थ्रू जाना, आप डायरेक्टली आंसर भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू मार्कोनिकॉफ इस रिएजेंट का निगेटिव पार्ट उस कार्बन में जाके अटैच होगा जहां हाइड्रोजन पहले से क्या होंगे, कम होंगे, मीन्स डबल बॉन्डेड कार्बन की बात चलती है, ठीक है। तो ये डबल बॉन्ड, इसमें एक हाइड्रोजन, इस वाले सॉरी इस कार्बन में एक हाइड्रोजन और लेफ्ट वाले कार्बन में जीरो हाइड्रोजन, ठीक है। तो कहाँ आएगा बी आर आपका जीरो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन आपका सी एच वाले में, ठीक है। तो ये प्रोडक्ट आपका कुछ ऐसा बन जाएगा, लाइक देखिए C H three C C H three, यहाँ आ जाएगा बच्चों हमारा बी आर सिंगल बॉन्ड, ये हो जाएगा सी एच से सी एच टू, क्योंकि हाइड्रोजन यहाँ आके ऐड हो जाएगा, then C H three. Clear हुआ। प्लस प्रोडक्ट आपका दूसरा वाला भी बन जाएगा जिसमें इसका अपोजिट होगा, मीन्स बट मेजर और माइनर का चेंज आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा सी एच यहाँ आ जाएगा, सी एच और बी आर आपका इधर आ जाएगा, then ये आपका रहा सी एच थ्री। क्लियर हुआ। This one is major and this one is minor product. Clear है। चलिए कुछ एग्जाम्पल और देखते हैं। ये देखिए, ठीक है, तो ये भी एक एल्कीन है, साइक्लिक एल्कीन है, इसमें भी हमें एच आई का रिएक्शन करना है। क्लियर। तो बताइए क्या होगा, आप कहोगे भाई यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है, इस वाले कार्बन में वन हाइड्रोजन है, यस वन हाइड्रोजन होता है, और इस वाले कार्बन में एक भी हाइड्रोजन नहीं है, कार्बन की बात चल रही है, ठीक है। इस कार्बन जहाँ डबल बॉन्ड बना है इस कार्बन में देखिए आप एक भी हाइड्रोजन नहीं है, फोर बॉन्ड इसके कार्बन के साथ ही हैं। देखिए ये सी एच थ्री, ये सी और ये डबल बॉन्ड सी। क्लियर हुआ। तो इसका जो प्रोडक्ट बनेगा कुछ ऐसा बन जाएगा, दोनों टाइप के बन जाएंगे बट मेजर माइनर का डिफरेंस आ जाएगा, ठीक है। तो ये रहा आपका सी एच थ्री और इसी में आपका आयोडीन आके ऐड हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि less number of hydrogen atom इधर पे ही हैं। और प्लस अगर आप चाहो दूसरा बनाना तो आप दूसरा भी बना सकते हो लाइक this, and iodine आपका इधर आ जाएगा। क्लियर हुआ? Then this one is major and this one is minor. Clear? Okay. देखिए एक और क्वेश्चन है, एक और एग्जांपल देखते हैं। Like C H three C H and double bond C H single bond C H two and C H three, ठीक है। इसमें आपको एच पॉजिटिव ऐड करना है, ठीक है। एच पॉजिटिव मतलब वही आपका कोई इसका नेगेटिव पार्ट भी होगा, आप चाहो तो यहाँ पे एच बी आर ले लीजिए, ठीक है। चलिए पहले आपको पता है एच पॉजिटिव ऐड होता है क्योंकि इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन देती हैं एल्कीन्स, ठीक है। चलिए <clears throat> सब बताएंगे। अब प्रोटॉन कहाँ ऐड करें, लेफ्ट में राइट में, तो आप दोनों प्रोडक्ट बनाइए, प्रोडक्ट तो दोनों ही बनेंगे। सपोज़ मैंने राइट में ऐड कर दिया तो ये हो जाएगा सी एच पॉजिटिव, ये हो जाएगा C H two, C H two, C H three, ठीक है। प्लस मैंने लेफ्ट में ऐड कर दिया तो लेफ्ट में ऐड करने बनेगा C H three, C H two, C H, C H two and C H three. Clear है? दोनों प्रोडक्ट, दोनों इंटरमीडिएट एक्चुअली में, ठीक है। बट मुझे यहाँ पे दिखाई हुआ पड़ता है कि ये दोनों ही कार्बोकैटायन मेरे क्या हैं, टू डिग्री हैं। देखिए two degree carbocation, yes it's two degree carbocation and this one also two degree carbocation, ठीक है। तो दोनों ही केस में आपको क्या बनता है, टू डिग्री कार्बोकैटायन। आप दोनों की ही रिएक्शन आप बी आर के साथ करिए, नेगेटिव वाले पार्ट के साथ, क्या बनेगा बताएंगे। तो ये बन जाएगा आपका C H three, C H, C H two, C H two, C H two और यहाँ आ जाएगा आपका B R and same here, यहाँ क्या बनेगा बताइए, C H three, C H two, C H, B R, C H two and C H three. Clear है, ठीक है। बट इस वाले केस में क्या है, देखो अब इंटरमीडिएट दोनों के एक जैसे थे, दोनों के टू डिग्री कार्बोकैटायन थे, तो इस वाले केस में जो रिजियो सिलेक्टिविटी है ना, एक, एक प्रोडक्ट आपका मेजरली फॉर्म होता है, एक माइनरली फॉर्म होता है, वो वाला केस यहाँ पे नहीं लगेगा। यहाँ पे दोनों ही चीज़ें जो है ऑलमोस्ट कंपेरेबल अमाउंट में बनेंगी, ठीक है। समझ में आ रहा है ना? आप चाहो तो इसमें लिख भी सकते हो। <clears throat> देखिए both alkyl bromide Both alkyl bromide are formed in comparable amount. Clear है? तो दोनों केस में क्या होते हैं, दोनों एल्काइल हैलाइड्स क्या होते हैं आपके बच्चों, कंपेरेबल अमाउंट में बनते हैं, ठीक है। क्यों आते हैं? क्योंकि दोनों का ही इंटरमीडिएट क्या है, टू डिग्री कार्बोकैटायन होता है। क्लियर, समझ में आया? ठीक है, ठीक है। तो चलिए इसके और क्वेश्चंस हैं जो कि हम लोग बाद में लगाएंगे, और इसके का, इसके बाद हम लोग एंटी मार्कोनिकॉफ, मॉडर्न मार्कोनिकॉफ, ठीक है, काफ़ी चीज़ें भी हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो इस लेक्चर को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं फिर बच्चों नई लेक्चर के साथ।